Bihar police की दबंगई, पहले पिटाई की, उसके बाद गोली मार दी। दरअसल Bihar के जब डीजीपी rs bhatti बने थे तो उन्होंने अपराधियों को दौड़ाने के लिए कहा था, लेकिन Bihar Police ने आम आदमी पे अपनी दबंगई दिखाई है। पहले उसे बुरी तरह पीटा और फिर गोली मार दी। दरअसल यह घटना बेऊर थाना और गर्दनीबाग थाना के एरिया जहां पे दोनों को सीमा लगता है वहीं अनीसाबाद इलाके की है। और बताया जा रहा कि Bihar Police के जवान ने आपसी विवाद में पहले अमलेश कुमार नामक युवक की बुरी तरह पिटाई कर दी, उसके बाद उसे गोली मार दी। जब इसको लेकर जब जिसको घायल किया गया है, जिसको गोली मारी गई है, उसके परिजन और उसको लेकर जब थाने पहुंचे तो गर्दनीबाग थाना ने उनसे कहा कि पहले जा कर के आप इलाज कराइए, उसके बाद आप मामला रपट लिखवाने आइएगा। लेकिन जब वो लोग इलाज कराने गए, जो अमलेश कुमार नामक घायल व्यक्ति जो है जिसको गोली लगी हुई थी, जब वो इलाज कराने के लिए गया तब वहाँ हॉस्पिटल में जाकर के भी Bihar Police के जवान ने उसके साथ मारपीट की। एम्स में जहाँ पे डॉक्टर वहाँ पे बताया, अमलेश कुमार ने डॉक्टरों को बताया कि उसके कमर में गोली लगी हुई है और एम्स ने भी पुष्टि की है कि उसके अमलेश कुमार नामक युवक के कमर में गोली मारी गई है। वहीं उसे मार पीट कर बुरी तरह घायल कर दिया गया है। Bihar Police जहां अपराधियों को छोड़ देती है, अपराधियों को नहीं पकड़ पाती है, वहीं Bihar Police आम लोगों पर दबंगई दिखाती है। आपको बताते चले कि अभी दो दिन पहले जब Bihar Police जब गई थी, जब गिरफ्तार करने, जहां शराब पार्टी का जब खबर आया, और ये कोतवाली थाना का मामला है, जब वहां से जब ये खबर आई कि वहां पे शराब पार्टी चल रही है और जब Bihar की पुलिस वहां पे जाती है छापामारी करने, तो वहां पे Bihar Police को दौरा दौरा कर पीटा जाता है। और पीटने वालों में और कोई नहीं बल्कि एक शिक्षक होते हैं, एक रिटायर्ड डीएसपी होते हैं और एक वार्ड पार्षद होते हैं। यानी कि Bihar Police को अपराधी दौरा करके पीटते हैं, लेकिन वही Bihar Police अपनी दबंगई आम लोगों पर दिखा रही है। आपको बताते चले कि गर्दनी गर्दनीबाग थाना के जो दारोगा हैं अनिल कुमार, उन्होंने बताया है कि जब उनके पास अमलेश कुमार युवक जब घायल अवस्था में आया तो उन्होंने उसे सबसे पहले इलाज की सलाह दी और उस पर हॉस्पिटल जाने को कहा। लेकिन हॉस्पिटल जब वो गया अपना इलाज कराने के लिए, तब उसके साथ फिर मारपीट की गई। उसके बाद उसे एम्स रेफर कर दिया गया।
वीडियो को शेयर कर हमारे फेसबुक पेज को लाइक करना एवं यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।
गर्दनीबाग थाना के दरोगा अनिल कुमार ने यह भी बताया कि जब उन्हें मामले की जानकारी मिली तो उन्होंने घटनास्थल पर जाकर वहां से लोहे का एक सरिया बरामद किया है, जिससे अब युवक अमलेश कुमार की बुरी तरह पिटाई की गई थी। खैर मामला दर्ज हो गया है, अब देखना बाकी होगा कि पुलिस Bihar Police के जवान पर क्या एक्शन लेती है। हालांकि लोगों का कहना है कि जो आरोपी है वो Bihar Police का जवान है, इसीलिए पुलिस कार्रवाई करने में देर कर रही है, वरना अगर दूसरा अगर कोई किया रहता तो Bihar Police अभी तक कुछ भी कर देती, लेकिन Bihar Police का जवान ही आरोपी है, इस वजह से Bihar Police कार्रवाई करने में हिचक रही है। एम्स रेफर कर दिया गया, जहां डॉक्टरों ने बताया कि उसके कमर में गोली लगी है। आखिर rs bhatti की पुलिस आम लोगों पर दबंगई क्यों दिखा रही है, इस बारे में आपका क्या विचार है? अपना विचार, अपनी राय कमेंट में जरूर दें। जुड़े रहे हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत, जय Bihar.